Hey guys I welcome you all to my channel SSC smart classes बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका। तो SSC M T S twenty twenty में जैसा कि मैंने पहले भी आपको आरटीआई रिप्लाई दिखाया था कि कितने लोगों ने फॉर्म भरा है तो पैंतालीस लाख पैंतीस हज़ार इकहत्तर कैंडिडेट्स ने अप्रोक्स फॉर्म भरा है। अब मैं category वाइज आपको बता देता हूँ। एस सी category की मैं बात करूँ तो लगभग अप्रोक्स ग्यारह लाख के आसपास भरा है और एस टी category की बात करूँ तो चार लाख के आसपास, चार लाख सोलह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस। ओ बी सी की बात करूँ तो उन्नीस लाख। You are की बात करूँ तो मैं आपका नौ लाख नौ लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ छियासी और ई डब्ल्यू एस की मैं बात करूँ तो एक लाख सैंतीस हज़ार कैंडिडेट ने अप्रोक्स जो है फॉर्म भरा है। तो ये कुछ आपका डाटा है। तो साथ में एक चीज़ और आपको कहना चाहूँगा कि मैंने अक्सर आजकल मैं देख रहा हूँ यूट्यूब पे जैसे ही C G L two thousand and eighteen का रिज़ल्ट आया है तो बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो अपना मैक्सिमम टाइम ये यूट्यूब वगैरह पे वीडियोस देखने में स्पेंड करते हैं। अब देखिए जितनी पोस्ट हैं वो पोस्ट तो फिलअप होंगी ही होंगी। अगर ग्यारह हज़ार पोस्ट हैं तो ग्यारह हज़ार वो फिलअप होंगी ही होंगी। तो यार आप लोग अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो? ये जो कोचिंग सेंटर वाले हैं इनका और कोई काम नहीं है, इनको सिर्फ अपनी जो कोचिंग क्लास है वो चलानी है, जितनी अर्निंग यूट्यूब से इनको करनी है। एक मिलियन व्यूज़ पे बहुत अच्छी खासी अर्निंग हो जाती है अगर एक वीडियो पे आए तो इनको। और इसके अलावा इनको कोई स्टूडेंट के फ्यूचर की कुछ नहीं पड़ी है। इनको सिर्फ अपना जिस टाइम इनका कोचिंग सेंटर बंद हो जाएगा उस टाइम पे ये आप लोगों को पूछेंगे नहीं। अभी तो पकड़ पकड़ के ये कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लेके आ रहे हैं, लेकिन आप लोगों का टाइम वेस्ट होता है इस चीज़ से। मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोगों को देखना नहीं चाहिए, लेकिन ग्यारह हज़ार कैंडिडेट हैं, हर बंदे ने वीडियो बनाना शुरू कर दिया, हर बंदे को ये पकड़ के ले आते हैं और अपना टैगलाइन लगा देते हैं। सबकी अपनी स्ट्रेटजी है। मैंने आपको वो स्ट्रेटजी वाली वीडियो बताई है ना, सिर्फ बुक्स को फॉलो करो अच्छे से, मॉक्स दो और अपनी कंसिस्टेंसी बना के रखो। अगर आप बीच में बार बार आपको पढ़ाई में उठने की आदत है, लंबे टाइम तक आप बैठ नहीं सकते, बार बार आप उठ के बीच में जा रहे हो, तो आप भूल जाओ आप एसएससी की तैयारी कर पाओगे। आप मैक्सिमम टाइम सोशल मीडिया पे स्पेंड कर रहे हो तो भूल जाओ। रिलेटिव्स और फैमिली गैदरिंग को या आप फैमिली फंक्शंस को अवॉइड नहीं कर पा रहे हो, अपनी पढ़ाई को आप सेक्रीफाइस कर रहे हो तो भूल जाओ। तो ये सारी चीज़ें तो आपको सोचनी पड़ेंगी। तो तब तक के लिए धन्यवाद। और इस पॉइंट को नेगेटिव मत लीजिए, लेकिन मैं बिल्कुल सही बता रहा हूँ। हर बंदे की अपनी स्ट्रेटजी है, उनको देख करके आप अपनी स्ट्रेटजी नहीं बना सकते, लेकिन आप टाइम बहुत वेस्ट कर रहे हो। मैं देख रहा हूँ कि एक बंदा आ, उस वीडियो पे भी कमेंट कर रहा है, वही दूसरे बंदे ने स्ट्रेटजी बनाई है उसकी वीडियो पे भी कमेंट कर रहा है। मतलब कितना मैक्सिमम टाइम पढ़ोगे कब आप?
सो मैक्सिमम टाइम आप अपनी पढ़ाई में दीजिए। मॉक अगर आप नहीं दोगे तो भूल जाइए आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। आप क्वेश्चन को बहुत कम टाइम में करने की कोशिश कीजिए, जितने मैक्सिमम मॉक दे सकते हो, जितने थ्योरी वाइज जितना बेस कौन सा आप स्ट्रॉन्ग बनाओ। क्यों नहीं सिलेक्शन होगी आपकी? मैंने आपको कहा ना कि आप वैकेंसी मत देखिए, अगर आपको पोस्ट लेनी है तो आप ये टारगेट सेट करिए कि मेरे को अंडर वन थाउजेंड या फिर टू थाउजेंड, पंद्रह सौ, इससे कम मेरे को लेके आनी है, तो फिर उसमें आपका वैकेंसी का चक्कर ही नहीं रहेगा अगर आप सच में सीरियस हो। और अगर आप पढ़ाई से बोर हो रहे हो तो आपकी सिलेक्शन नहीं हो सकती। इसलिए यूट्यूब पे अननेसेसरी टाइम मत वेस्ट कीजिए। ये तो हर साल चलता रहेगा। अब आगे फिर 2019 का रिज़ल्ट आएगा, फिर उन लोगों की स्ट्रेटजी आएंगी। स्ट्रेटजी आपकी खुद की होनी चाहिए, पढ़ाई आपने करनी है, कितना टाइम किस चीज़ को देना है, कितना टाइम आप दे रहे हो स्टडी को, वो आप पे डिपेंड करता है। एक चीज़ ज़रूर मैं ये कह दूँ, अगर आप स्टडी करने बैठ रहे हो और बीच-बीच में आप बार-बार उठ के जा रहे हो, ठीक है, कोई भी आप मतलब आपका दिमाग बहुत ज़्यादा you know चंचल है, बार बार आप कोई भी जैसे कुछ भी हो गया तो आप एकदम से उठ के जा रहे हो, कोई फंक्शन आ गया, कोई रिश्तेदार आ गए, उनको ज़्यादा अटेंड कर रहे हो, आपकी ज़रूरत भी ना हो, तो ये सब चीज़ें अवॉइड कीजिए। अपने आप को एक जगह पे पैक कर लीजिए और बिल्कुल शोर शराबे इन सब चीज़ों से दूर रहिए और फिर पढ़ के देखिए और फिर डेडिकेशन से पढ़िए तो आपको रिज़ल्ट डेफिनेटली मिलेगा। मेरी बात शायद आप समझ पाए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। सोशल मीडिया से कट हो जाइए, ये तो स्ट्रैटेजी वीडियो हमेशा आती रहेंगी, इन चैनल का काम ही चलाना, बाकी इनको कुछ नहीं करना, इनको कुछ नहीं फ़र्क पड़ना इन सब चीज़ों से, इनको सिर्फ अपना पैसे कमाने हैं। सो तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।